Brought to you by HowZat. First game free. Download the app now.
दोस्तों, West Indies की टीम Pakistan तीन टी ट्वेंटी और तीन वनडे मैचों की सीरीज खेलने आई थी। जैसे तैसे तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज तो कंप्लीट हो गई, लेकिन वनडे जो सीरीज है वो पोस्टपोन्ड हो गई। दोनों देशों के क्रिकेट बोर्डों की सहमति के मद्देनजर ये सीरीज को अब अगले साल जून में कराया जाएगा आयोजित। और इसके पीछे जो वजह है वो है West Indies के खेमे में जिस तरीके से कोरोना फैला है शाजिया, कुल मिलाकर नौ लोग उनकी टीम के कोविड पॉजिटिव हो गए हैं।
बिल्कुल दीपक, पचास प्रतिशत से ज़्यादा जो टीम मेंबर्स हैं, ग्यारह की टीम होती है, उसमें से नौ लोग आपके पॉजिटिव पाए गए। पहले तीन पॉजिटिव पाए गए, मैं आप लोगों को बता देती हूँ वो कौन-कौन से तीन खिलाड़ी थे जो पहले पॉजिटिव पाए गए थे। उनमें से थे fast bowler Sheldon Cottrell, allrounder Roston Chase और काइल मेयर्स। और आज जो है, अब सी जो उनका थर्ड और फाइनल टी ट्वेंटी होना था कराची में, उससे पहले पांच खिलाड़ी जो हैं वो पॉजिटिव पाए गए। कौन-कौन हैं वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। शे होप हैं, अकील हुसैन हैं जो उनके स्पिनर हैं, उनके ऑलराउंडर जस्टिन ग्रीव्स हैं, उसके अलावा असिस्टेंट कोच रॉडी एस्टविक हैं, फिजिशियन अक्षय मान सिंह। ये जो हैं पांच आज जो हैं पॉजिटिव पाए गए हैं। और टी ट्वेंटी तो आज हो गया, लेकिन जो ओडीआई हैं, तीन ओडीआई खेले जाने थे इन दोनों टीम्स के बीच में, और अब वो है अगले साल जून में ये खेला जाएगा, रिशेड्यूल कर दिया गया है इसे।
देखिए, अब चीज़ें यही हैं कि एक एक करके जैसे ही West Indies की टीम Pakistan पहुंची थी, उनकी टीम से कुछ खिलाड़ी, कुछ कोचिंग स्टाफ में लोग पॉजिटिव आ रहे थे, लेकिन जो वेडनेसडे को आरटीपीसीआर टेस्ट हुआ उसमें ये तीन मुख्य खिलाड़ी भी बाहर निकल कर आए, जिसमें शे होप भी थे, अकील हुसैन भी थे, जस्टिन ग्रीव्स भी थे। और उसके बाद दोनों बोर्डों ने ये सहमति से फैसला लिया कि जो West Indies के पास टीम है और उसमें से ज़्यादातर खिलाड़ी कोविड पॉजिटिव है, तो जो उनकी स्ट्रेंथ है वो बहुत कमज़ोर होगी वनडे जब सीरीज़ खेलेंगे। और आज अभी तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला उनका जारी है और इसके बाद अब ये जो सीरीज़ होगी वनडे की तीन मैचों की, वो अगले साल जून के शुरुआती हफ्तों में, शुरुआती जून में उसको समाप्त किया जाएगा। और शाजिया, Pakistan के लिए एक झटका है, क्योंकि वैसे ही हमने देखा कि Pakistan के अंदर आने में कई टीमों ने मना किया, चाहे वो इंग्लैंड हो, चाहे फिर उससे पहले न्यूजीलैंड का दौरा हो।
जी बिल्कुल।
और अब जब West Indies की टीम यहाँ आती है और उसके बाद इस तरीके से केसेस बढ़ते हैं, Pakistan cricket के लिए एक और झटका।
जी बिल्कुल, कोविड पड़ गया है भारी और बहुत ही दिल से West Indies Pakistan खेलने गया था। लेकिन ये भी अब बता दें दीपक, जब इनका पहला टी ट्वेंटी हुआ था ज़्यादा लोग तादाद में नहीं आए थे और उसके बाद वसीम अकरम ने नाराज़गी जताई थी कि, अ, कि स्टेडियम में ज़्यादा लोग नहीं आए, लेकिन बहरहाल वो अलग बात है। ये आप लोगों को ये भी बता देते हैं, जो लोग नेगेटिव पाए गए हैं वो आज के टी ट्वेंटी के बाद अपने अपने घर क्रिसमस हॉलिडे के लिए पहुंच जाएंगे अपनी फैमिलीज़ के पास।
हम्म।
लेकिन जो लोग पॉजिटिव पाए गए हैं वो अपना क्वारंटीन पीरियड कराची में ही पूरा करेंगे, उसके बाद ही वो Pakistan छोड़कर जा पाएंगे। लेकिन जो नेगेटिव पाए गए हैं वो रवाना हो जाएंगे आज की टी ट्वेंटी के बाद। और Pakistan के भी जितने भी खिलाड़ी जितने भी हैं सब नेगेटिव पाए गए थे, वो भी इस टी ट्वेंटी के बाद अपने अपने घर लौट जाएंगे।
तो बिल्कुल शाजिया ने आपको बता दिया कि जो पॉजिटिव हैं वो अभी कराची में रहेंगे, क्योंकि आइसोलेशन का जो प्रोसेस है वो पूरा करना होगा और जब उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आएगी तभी वो Pakistan से बाहर जाएंगे, अपने देश के लिए रवाना होंगे। और जो खिलाड़ी नेगेटिव हैं वो खिलाड़ी अपने इस मैच को कंप्लीट करने के बाद वो निकल सकते हैं अपने देश के लिए। तो ये अपडेट थी, हमने आपको बताया, और आपको इस वीडियो को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही आप स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की जो घंटी है वो ज़रूर दबाइए, क्योंकि कोई भी अपडेट होती है अगर आप नोटिफिकेशन की घंटी दबाते हैं तो सबसे पहले आपको ही मिलती है। और साथ ही आप HOWZAT को भी ज़रूर डाउनलोड कीजिए।